जय श्री कृष्ण। आप सभी वैष्णवों को हिमानी पारेख के जय श्री कृष्ण। चलिए आज मैं आपके सामने फिर से एक हवेली लेकर आई हूँ। एक छोटा सा मंदिर जिसे साज सजावट से हम कैसे हवेली बनाएंगे। ये बिल्कुल देखने में छोटी हवेली है, लेकिन हम इसे साज सजावट से कितना सुंदर बना सकते हैं वो आज मैं आपको दिखाना चाहती हूँ। इसके लिए आपको शुरू से अंत तक हमारे साथ जुड़े रहना होगा और हमारे चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है वो पहले सब्सक्राइब करिए और हमारे साथ जुड़े रहिए। चलिए, जिसके लिए पहले हम मंदिर देखेंगे। मंदिर बाहर से मैं आपको दिखाना चाहती हूँ, तो आप देखिए सबसे पहले हमने यहाँ पर ऊपर छत में ग्रास दिया है जिसे जिसके ऊपर हम गार्डन का लुक दे सकते हैं। और ऊपर आगे में मोर की नक्शी दी गई है। साइड में हमने ठाकुर जी के लिए झरोखे दिए हैं। वो झरोखे में भी हमने थोड़ा अलग करके जो लुक में अच्छा लगे ऐसे हमने ये खिड़की दी है, जो बिल्कुल पूरे हवेली की तरह ही लग रहा है। और अब मैं आपको आगे से मंदिर को दिखाना चाहती हूँ। तो देखिए, सबसे पहले हमने यहाँ पे पर्दा रखा है। पर्दा खुलते ही हम आपको ठाकुर जी का दरवाजे के ऊपर दिखाते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ ऊपर हाथी की भी नक्शी दी हुई है और दरवाजा दरवाजे के ऊपर भी आप देख सकते हो कि कितनी अच्छी नक्शी की हुई है। साथ में दो पिलर है और दो आधे पिलर पीछे टच किए गए हैं। दरवाजे के ऊपर हमने एक साइड महारानी जी और एक साइड महाप्रभु जी दिए हैं और नीचे में अष्ट सखा दिए हैं। यहाँ पे हमने स्टेप्स दिए हैं और आगे जो ड्रॉवर्स बनाए हैं उसके ऊपर हमने गाय का चित्र नक्शी करवाया हुआ है। सबसे पहले हम मंदिर खोलते हैं। आप देख सकते हो कि अभी ये मंदिर कैसा लग रहा है। अब हमें इसे पूरी तरह साज सजावट से पूरी हवेली की तरह सजाना है। तो हम कैसे सजाते हैं, चलिए आप हमारे साथ देखिए। देखते हैं कि मंदिर की बाहर की लाइटिंग पहले देखिए, ये सब मंदिर के बाहर की गई हुई लाइटिंग्स है। यहाँ पर हमने झरोखे में भी अलग अलग लाइट्स की है। और मंदिर अब देखते हैं अंदर मंदिर की लाइटिंग।
ये द्वार खुलते ही हम ठाकुर जी के अंदर मंदिर की लाइटिंग देख सकते हैं। यहाँ पे ऊपर भी हमने लाइट्स और पंखा दिया है। ठाकुर जी का ये शयन कक्ष है। यहाँ नीचे भी हमने सिंहासन के ऊपर ही पंखा और लाइट्स फिट की गई है और साइड में यहाँ पर हमने रासलीला दी है। यहाँ पे हमने गार्डन जैसा किया है। अब इसके ऊपर हम सभी बिछौने बिछाएंगे। देखिए, अब हमने यहाँ ठाकुर जी के यहाँ पर हमने सिंहासन रखा है। सिंहासन के ऊपर हमने गादी जी भी दिए हुए हैं और गादी जी के ऊपर हमने ये बिछोना लगाया हुआ है गादी जैसा, और उसके साथ ही हमने ये दो तकिए दिए हैं। ये ठाकुर जी की रासलीला है जो हमने यहाँ पे रखी है। यहाँ पर हमने पास में दो बंटा जी और झाड़ी जी रखने के लिए पड़घे दिए हुए हैं, जिसके ऊपर हमने बंटा जी और झाड़ी जी रखा हुआ है। और साथ में ही सभी पशु पक्षियों को यहाँ पर बीच में जो खींचने वाला पार्ट है उसके ऊपर ही हम भोग या सब सजा सकते हैं। खिलौने यहाँ पे ठाकुर जी को खेलने के लिए हमने सभी खिलौने रखे हैं। आप देखा यहाँ पे गादी जी और ठाकुर जी के आगे हमने गायें रखी है, क्योंकि ठाकुर जी को गायें बहुत ही पसंद है। और आगे हमने खंडपाट रखा है, खंडपाट के ऊपर हमने सभी खिलौनों को सजाया है। अब मैं सिंहासन आपको आगे लेके दिखाती हूँ कि आप देख सकते हो कितना सुंदर लग रहा है। हमने इसके लिए ठाकुर जी के लिए फूल मंडली भी बनाई है, जो हम यहाँ पे रख के सिंहासन को आगे कर सकते हैं। सभी खिलौनों को सजाया और बाद में हमने यहाँ पर फूल मंडली को रखा है, जो हमने पूरी तरह सजाई हुई है। क्योंकि ये कस्टमाइज है, इसके लिए हमने जो कस्टमर ने चाहा उसी तरह हमने इसे सजाया है। आप देख सकते हो ठाकुर जी और ठाकुर जी के ऊपर साथ में ही ये फूल मंडली कितनी सुंदर दिख रही है। अब इसके ऊपर हम पूरी तरह खिलौनों को सजा कर दिखाते हैं ठाकुर जी के। इसके अलावा भी कई खिलौने हैं। ये ठाकुर जी के खेलने के लिए हमने घुघरा रखा है। इसके अलावा हमने साथ में ठाकुर जी के खेलने के लिए चकरडी रखी हुई है और साथ में ही ठाकुर जी को सिंहासन ने नीचे उतरने के बाद उसके लिए हमने ये ठाकुर जी की छोटी छोटी मोजड़ियाँ रखी हुई है।
ये पादुका भी रखी हुई है। ठाकुर जी को खेलने के लिए हमने यहाँ पर पियानो दिया हुआ है, कैरम दिया हुआ है, लूडो दिया हुआ है। ठाकुर जी के लिए डमरू है, ठाकुर जी के नगाड़े हैं। ठाकुर जी के लिए हमने ये छोटा सा मोबाइल भी लिया है, चकेड़ी है। ठाकुर जी के लिए ये बैडमिंटन है। ठाकुर जी का छोटा सा गिटार है, बैट बॉल है, पतंग और डोरी है, डोल पिचकारी भी है। और ठाकुर जी के लिए हमने ये अतरदानी भी है जो हम यहाँ पर ही रखेंगे। दिवाली के लिए हमने ठाकुर जी के लिए ये पटाखे फटाके भी लिए हुए हैं। और ठाकुर जी को भोग या धराने के लिए हमने ये कप रकाबी भी रखे हुए हैं। ठाकुर जी को सुबह आरसी दिखाने के लिए हमने साथ में ये आरसी भी दी है। खेलने के लिए ये चौपाट रखा है, ये ठाकुर जी के खेलने के लिए चौपाट है। और ठाकुर जी के लिए हमने ये मोरछाल दी है। ठाकुर जी को खेलने के लिए साथ में हमने ये डांडिया भी दिया हुआ है। और उनके लिए हमने ये चक्कर भी दिया है जिसे हम चकडोल बोलते हैं। गर्मी के सीज़न में ठाकुर जी को गर्मी ना लगे इसके लिए हमने यहाँ पर कूलर की भी व्यवस्था की गई है। ये ठाकुर जी का स्नान टब है। स्नान टब में हमने ठाकुर जी के स्नान के लिए ये चौकी दी है और उसके साथ ही ठाकुर जी के जल में रहने वाले पशु रहने वाले खिलौने भी साथ में दिए हुए हैं। ठाकुर जी को डेकोरेशन के लिए हमने साथ में यहाँ पे दो फूलदानी जैसा भी दिया हुआ है। ठाकुर जी के लिए ये सभी चीज़ें हमने साथ में दी है। आप देख सकते हो कि ठाकुर जी के खिलौने कितने सुंदर दिख रहे हैं सभी। यहाँ पर हमने ठाकुर जी को और सजाने के लिए क्रिस्टल भी दिए हुए हैं जिसे आप ठाकुर जी को अच्छी तरह सजा सकते हो।
और ऊपर में हमने ठाकुर जी के शयन कक्ष में ये पलंग दिया हुआ है, उसके ऊपर हमने ये बिछोना और साथ में ही ठाकुर जी के पास खड़ी ये सखिया आपको दिखाई देगी। यहाँ पे हमने साथ में ही ठाकुर जी के लिए फुहारे की भी व्यवस्था की गई है, जो गर्मियों के सीजन में ठाकुर जी को अति ठंडक देगा। अब मैं आपको दिखाने जा रही हूँ ठाकुर जी के मंदिर में दिए गए हुए खाने। जो आपको ये खाने में हमने ये सब बॉक्स दिए हैं जिसके अंदर हम ठाकुर जी का अच्छा श्रृंगार और वो सब सजा के रख सकते हैं। उत्सव में होने वाले श्रृंगार जो भा, भारे श्रृंगार होते हैं उसको हम इसमें रख सकते हैं। इसके साथ ही हमने ये छोटे छोटे और भी बॉक्सेस दिए हैं जिसमें आप चाहो जो भी रखना तो आप अच्छे से रख सकते हो संभाल के। इसके अंदर हमने ये चौकी और साथ में ही स्नान का आ, स्नान की चौकी और छोटे छोटे खिलौने सब रखने के लिए स्थान दिया है, क्योंकि ये छोटा बॉक्स है, इस ठाकुर जी का स्नान टब नहीं आ सकता है। इसके लिए हमने ये छोटे छोटे खिलौने और वो सब रखने के लिए ये छोटा बॉक्स दिया है। और इसके साथ ही हमने ये ठाकुर जी के लिए जो सिंहासन है उसके साथ ठाकुर जी का झूला, ठाकुर सिंहासन में से हम ठाकुर जी का झूला कैसे बना सकते हैं, ये स्टिक के साथ मैंने इसमें दिया हुआ है। ये स्टिक भी हम इस बॉक्स में रखेंगे। इस बॉक्स में हमने ठाकुर जी के लिए सामग्री के डब्बे दिए हुए हैं जिसमें आप ठाकुर जी की सभी सामग्रियां रख सकती हैं। इसके ज़्यादा श्रृंगार हो तो इसमें अंदर हम सजा के रख सकते हैं। ये बॉक्स अच्छी तरह हम आगे पीछे करके देख सकते हैं और नीचे ठाकुर जी के वस्त्र और वो सब भी रख सकते हैं। आप सभी ने देखा कि ये छोटे से मंदिर में हमने कैसे अच्छी तरह साज सजावट करके इसे हवेली का रूप दे दिया है। तो आप देख सकते हो कितनी सुंदर दिख रही है। ऊपर शयन कक्ष है, नीचे में हमने सिंहासन, सिंहासन के ऊपर ये सब सजाया गया है। उसके साथ ही खंडपाट है, खंडपाट के ऊपर हमने ठाकुर जी के खिलौने, साइड में दोनों जगह हमने डेकोरेशन के लिए ग्रास, दरवान वो सब कैसे सजाया है आप देख सकते हो। और यहाँ पर ठाकुर जी के सभी खिलौने दिए गए हैं जिसके साथ ठाकुर जी को खिलाया जाता है। यहाँ साइड में हमने कूलर दिया है। आप अच्छी तरह देख सकते हो कि पूरी हवेली कितनी सुंदर दिख रही है। हमने देखा कि हमने ये पूरे मंदिर को साज सजावट से किस तरह हवेली का रूप दे दिया है, आप देख सकते हो। ये पूरा मंदिर कस्टमाइज किया हुआ है। ये पूरा मंदिर आज मुंबई बॉम्बे के लिए रवाना हो रहा है। ये हमने बॉम्बे के लिए बनाया है हमारे कस्टमर के लिए। जो अगर आप भी हमारे पास से इस तरह का छोटा बड़ा सजावट के साथ, बिना सजावट, आप जो भी जैसा भी मंदिर चाहे वैसा बनवा सकते हो।
और आप अगर ऑर्डर देना चाहें तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने अपना नंबर दिया है, जिस पे आप कॉल करके हमें ऑर्डर भी दे सकते हो। अगर आपने हमारे इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर कीजिए। जय श्री कृष्ण।